नमस्कार दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के द्वारा 2023 में कंडक्ट कराया गया था MA physical education entrance test. ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एक से शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक में पूछा गया था कि विकास को कौन सा आखिरकार जो तत्व है यानी कारक है सबसे अधिक प्रभावित करता है, यानी कि आपका जो ग्रोथ है उसको प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन सा है। तो आपके पास जो आनुवंशिकता है यानी कि हेरिडिटी है, ये सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है आपके विकास को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड, आनुवंशिकता को कौन सा कारक निर्धारित करता है? आंसर है option number C. Next question number third, कौन सा पुरुषों के लिए गुणसूत्र का युगल है? पुरुषों के लिए जो आपके पास गुणसूत्र का एक पेयर है वह है एक्स वाई, जबकि महिलाओं के लिए गुणसूत्र का पेयर है X X. Next question number fourth, Patiala यानी कि पंजाब में नेताजी सुभाष चंद्र राष्ट्रीय खेल संस्थान की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो उन्नीस सौ इकसठ में पटियाला में नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेल संस्थान की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पाँच, ग्वालियर यानी कि जो मध्य प्रदेश में पड़ता है वहां पर L N C P E की स्थापना किस वर्ष की गई थी? क्वेश्चन नंबर पाँच का जो सही उत्तर है वो रहने वाला है ऑप्शन नंबर ए यानी कि 1957 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः, भारतीय ओलंपिक संघ के पहले अध्यक्ष कौन थे? उत्तर है सर दोराबजी टाटा जी भारतीय ओलंपिक संघ के पहले अध्यक्ष थे। याद रखना इस क्वेश्चन को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात, एनएसएस की फुल फॉर्म क्या है? एनएसएस की फुल फॉर्म है नेशनल सर्विस स्कीम, यानी ऑप्शन सी सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ, आधुनिक ओलंपिक के जनक किसे माना जाता है? क्वेश्चन नंबर आठ का सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी यानी कि आपके पास जो बैरन डी कार्बिटिरन है, ठीक है, उनको माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ, वर्ष 2021-22 में माका ट्रॉफी जीतने वाले विश्वविद्यालयों का नाम बताओ। तो आपके पास जो गुरु नानक विश्वविद्यालय है उन्होंने 2021-22 में एक ट्रॉफी जीती थी जिसका नाम था माका। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस, मेजर ध्यानचंद जी, ठीक है, जो कि भारतीय हॉकी टीम के कप्तान भी रह चुके हैं, तो बताना है कि किस ओलंपिक खेल में वे कप्तान थे। क्वेश्चन नंबर दस का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी यानी कि बर्लिन में। थोड़ा सा इसमें डॉट आपने चेक कर लेना है, ठीक है। जबकि बात की है मेजर ध्यानचंद जी की, इनको हॉकी का जादूगर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह, एशियाई खेलों के जनक का नाम बताओ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि जो प्रोफेसर जी डी सोंधी है, ठीक है, उनको मुख्यतः माना जाता है आपके पास एशियाई खेलों का जनक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारह, भारत में शारीरिक शिक्षा के जनक किसे माना जाता है? क्वेश्चन नंबर बारह का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जो आपके पास हेनरी क्रोबक है, ठीक है, उनको मुख्यतः माना जाता है भारत में physicaleducation के फादर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेरह, ओलंपिक हॉकी टूर्नामेंट में मेजर ध्यानचंद जी ने कितनी बार स्वर्ण पदक यानी कि गोल्ड मेडल, गोल्ड मेडल को जीता था? क्वेश्चन नंबर तेरह का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तीन बार जीता है, ठीक है। याद रखना इस क्वेश्चन को कि आपके पास जो मेजर ध्यानचंद जी है उन्होंने तीन बार जीता था गोल्ड मेडल, ठीक है, किसमें? हॉकी में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह, वर्ष 2022-23 के आईओए के अध्यक्ष का नाम बताओ। क्वेश्चन नंबर चौदह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जो पीटी उषा है जिनको उड़न परी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, उनने, ठीक है, वे आपके पास अध्यक्ष थी आईओए की 2022-23 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह, केडी जाधव ने ओलंपिक कांस्य पदक जीता था, ठीक है, कहाँ पर, किस चीज में जीता था मतलब ये। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कुश्ती में। याद रखना है कि आपके पास जो केडी जाधव जी हैं ये संबंधित है कुश्ती से, उन्होंने ओलंपिक में कांस्य पदक जीता, यानी कि आपके पास जो ब्रॉन्ज मेडल रहता है उसको जीता था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह, विश्व एमेच्योर मुक्केबाजी चैंपियनशिप में किस मुक्केबाज ने छह स्वर्ण पदक जीते थे? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जो मैरी कॉम है उन्होंने विश्व एमेच्योर मुक्केबाजी चैंपियनशिप में, ठीक है, छह स्वर्ण पदक जीते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह, व्यक्तिगत खेल में ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले खिलाड़ी का नाम बताओ। क्वेश्चन नंबर सत्रह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जो अभिनव बिंद्रा जी है उन्होंने पर्सनल रूप से किसी खेल में स्वर्ण पदक जीता था भारत के लिए, याद रखना इस चीज को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटीन, ओलंपिक ध्वज में पीले रंग का रिंग किस महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है? क्वेश्चन नंबर अठारह का सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आपके पास जो एशिया है, ठीक है, आपके पास जो पीले रंग का जो आपके पास रिंग है वो एशिया का प्रतिनिधित्व करता है, ठीक है। ओलंपिक ध्वज में कुल मिलाकर आपके पास कितने रिंग होते हैं आपने चेक कर लेना है, ठीक है, आपके डिपेंड करेगा महाद्वीपों के ऊपर कितने महाद्वीप है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ओलंपिक आदर्श वाक्य 2022 में जोड़ा गया शब्द क्या था? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सही उत्तर जो है वो है आपके पास ऑप्शन नंबर सी, यानी कि साथ, यानी टुगेदर, ठीक है। ओलंपिक आदर्श वाक्य 2022 में जोड़ा गया था टुगेदर।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बीस, पहले एशियाई खेल कहाँ पर हुए थे? क्वेश्चन नंबर बीस का सही जो उत्तर रहने वाला है वह है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दिल्ली में। याद रखना है क्वेश्चन को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 1951 में हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21, द्रोणाचार्य पुरस्कार कौन से वर्ष दिया गया था? ठीक है, क्वेश्चन नंबर 21 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 1985 में द्रोणाचार्य पुरस्कार जीता दिया गया था, ठीक है, सबसे पहले। जबकि बात की है द्रोणाचार्य पुरस्कार की, ये मुख्यतः आपके पास जो आपके पास गुरु रहते हैं, ठीक, कोच रहते हैं, उनको दिया जाता है, ठीक है, क्योंकि द्रोणाचार्य जी खुद भी एक गुरु थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बाईस, H V P M Amaravati ने किस ओलंपिक खेल में शारीरिक गतिविधियों का प्रदर्शन किया था? थोड़ा सा ब्लर है आपने, ठीक है, आपने मैनेज कर लेना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बाईस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आपके पास जो बर्लिन में 1936 में जो एच बी एम पी है अमरावती है, उन्होंने ओलंपिक खेलों में शारीरिक गतिविधियों में प्रदर्शन किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23, पहले आधुनिक ओलंपिक उन्नीस सौ छियासी में कभी होते हैं? क्वेश्चन नंबर 23 का right answer option number A, यानी कि एथेंस में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2024 किस शहर में आयोजित होंगे? तो जो आपके पास सिटी है, शहर है, ठीक है, तो शहर का नाम है आपके पास पेरिस। फ्रांस की राजधानी पेरिस में आपके पास ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल आयोजित होंगे 2024 में, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, रोमेश पठानिया द्रोणाचार्य पुरस्कार का प्राप्तकर्ता किस खेल से संबंधित है? 25 का right answer option number C, यानी कि हॉकी से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, दो बार ओलंपिक मैराथन दौड़ जीतने वाले पहले एथलीट का नाम बताओ। 26 का right answer option number A, यानी कि आपके पास जो आविदी बिकिला है, ठीक है, वह दो बार ओलंपिक मैराथन दौड़ में, ठीक है, दौड़ चुकी है, मतलब एक तरह से, ठीक है, और उसको जीता भी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27, उस भारतीय प्रधानमंत्री का नाम बताओ जिसने ओलंपिक गोल्ड ऑर्डर पुरस्कार, ठीक है, आपके पास रिसीव किया था, ठीक है, प्राप्त किया था। क्वेश्चन नंबर 27 का right answer option number A, यानी कि श्रीमती इंदिरा गांधी जी भारत की प्रथम ऐसी प्रधानमंत्री थी, ठीक है, जिन्होंने ओलंपिक गोल्ड ऑर्डर पुरस्कार को प्राप्त किया था, यानी कि रिसीव किया था, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, प्राचीन ओलंपिक खेल किस भगवान के नाम पर शुरू हुए थे? 28 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जीएस के नाम पे, ठीक है, जीएस के नाम पे शुरू हुए थे नौ सौ छियानवे ईस्वी पूर्व में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनतीस, किस एशियाई देश ने दो बार ओलंपिक खेलों की मेजबानी कर ली है? इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जो जापान है, ठीक है, जापान ने आपके पास दो बार एशियाई ओलंपिक खेलों की मेजबानी कर ली है, ठीक है। जापान की आपके पास जो कैपिटल है वो है टोक्यो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीस, ओलंपिक थोड़ा सा आपके पास मिसप्रिंट है, ठीक है, तो आपके पास आंसर बताने वाला हूँ। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि Shri Jaydev. Next question number thirty one, S A I की स्थापना किस वर्ष हुई थी? थर्टी वन का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ बयासी। Question number thirty two, Khelo India कार्यक्रम किस वर्ष में शुरू किया गया था? थर्टी टू का right answer option number A, दो हज़ार अठारह में खेलो इंडिया कार्यक्रम को शुरू किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। Question number thirty three, Himachal Pradesh Swarnim Jayanti खेल नीति किस वर्ष शुरू की गई थी? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि दो हज़ार इक्कीस में इसको शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, विश्व कप हॉकी दो हज़ार तेईस किसने जीता था? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जर्मनी ने। करंट अफेयर का क्वेश्चन है, बार बार पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, कौन सा संयोजन टूर्नामेंट नहीं है? यानी कि आपके पास जो कौन सा ऐसा टूर्नामेंट है आपके पास जो कॉम्बिनेशन में नहीं होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का right answer option number D, यानी कि लीग से pyramid. Next question number thirty six, ladder tournament एक प्रकार का डैश है। थर्टी सिक्स का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, ये एक तरह का चुनौती है, आपके पास चैलेंज है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, यदि नॉकआउट टूर्नामेंट में अट्ठाईस टीम भाग ले रही है तो बाएं की संख्या ज्ञात कीजिए। थोड़ा सा रीजनिंग का क्वेश्चन आ गया है, ठीक है। थर्टी सेवन का right answer option number B, चार सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, एकल रॉबिन राउंड टूर्नामेंट में खेले जाने वाले मैचों की संख्या को ज्ञात करना है। Question number twenty sorry thirty eight का राइट आंसर है option number A. Next question number thirty nine, कौन सा लीग टूर्नामेंट फिक्सचर का प्रकार नहीं है? क्वेश्चन नंबर आपके पास थर्टी नाइन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि लीडर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चालीस, विज्ञान की वह शाखा जो जीवित जीवों के सामान्य, ठीक है, कार्यों का अध्ययन करती है, क्या कहलाती है? चालीस का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि वे कहलाती है आपके पास शरीर क्रिया विज्ञान, ठीक है, नाम से पता चल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इकतालीस, कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? ठीक है, सेल का जो अध्ययन है वो कहलाता है आपके पास काइटोलॉजी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी साइटोलॉजी कहलाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी साइटोलॉजी कहलाता है, ठीक है, सी से सेल, सी से काइटोलॉजी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, यदि पांच टीम भाग ले रही है तो डबल लीग टूर्नामेंट में खेले जाने वाले मैचों की संख्या कितनी होगी? इसका नॉलेज होना बहुत जरूरी है फिजिकल एजुकेशन के स्टूडेंट्स को, ठीक है। बयालीस का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि दस। यदि पांच टीमें भाग ले रही है तो डबल टूर्नामेंट लीग में खेले जाने वाले के लिए मैचों की संख्या होगी दस, ठीक है। Next question number fifty sorry forty three, पावर हाउस ऑफ सेल्स, कोशिकाओं का शक्ति गृह किसे कहा जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है इसको मुख्यतः कोशिका का शक्ति गृह कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44, आरबीसी यानी कि लाल अस्थि मज्जा उत्पादन नहीं करती है। क्वेश्चन नंबर 44 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि डब्ल्यूबीसी का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45, कौन सा मांसपेशी का प्रकार नहीं है? क्वेश्चन नंबर 45 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी कि संवेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46, किस प्रकार के मांसपेशी संकुचन में मांसपेशी की, ठीक है, आपके पास जो मसल्स है बढ़नी, बढ़ती है घटती है। क्वेश्चन नंबर 46 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 47, कौन से चेहरे की हड्डी नहीं है? सैंतालीस का सही उत्तर है option number C carpals. Next question number 48, मानव शरीर में, ठीक है, चल पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? क्वेश्चन नंबर 48 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए यानी कि 2। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49, कौन सा मेरुदंड का भाग नहीं है? तो मेरुदंड का भाग नहीं आपके पास option C. Next question number 50, कौन सी पेल्विक गर्ड हड्डी का भाग नहीं है? क्वेश्चन नंबर 50 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी यानी कि टीबिया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 51, कोहनी के जोड़ का क्या प्रकार है? 51 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी यानी कि सैडल है आपके पास कोहनी के जोड़ का प्रकार है एक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 52, कंध के जोड़ का प्रकार क्या है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर 52 का राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर ए यानी कि बल्ली और सॉकेट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 53, मास्टर ग्रंथि क्या कहलाती है? जो आपका जो पिट्यूटरी यानी ग्लैंड है इसको कहा जाता है मास्टर ग्रंथि यानी पीयूष ग्रंथि को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 54, शरीर का रक्त ग्लूकोज स्तर को बनाए रखने वाला हार्मोन है, ठीक है, उसे मुख्यतः क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 54 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि इंसुलिन कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 55, शरीर में विभिन्न हार्मोन्स को नियंत्रित करने के लिए कौन सी जिम्मेदारी, कौन सी जिम्मेदारी प्रणाली है? क्वेश्चन नंबर 55 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, जो आपके पास परिसंचरण, ठीक है, वो ठीक है, आपके पास क्या होती है, विभिन्न हार्मोन्स को नियंत्रित करने के लिए जिम्मेदार मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर 56, दायां तथा बायां परिकोष्ठ किस अंग का भाग माना जाता है? 56 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, आपके पास जो हार्ट है इसका संबंध माना जाता है किससे, दाएँ और बाएँ परिकोष्ठ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 57, कौन सी रक्त कोशिकाएँ हमें बीमारी से बचाती है? 57 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी यानी कि आपके पास जो सफेद रक्त कोशिकाएँ डब्ल्यू बी सी वे हमें बीमारी से बचाती है। क्वेश्चन नंबर 58, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 58 का राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर डी यानी कि फेफड़े। क्वेश्चन क्या पूछा गया देख लो, आपके पास जो बाकी ऑल है, ठीक है, सॉरी ब्रोंकियोल है, थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ब्रोंकियोल कौन सी अंग का हिस्सा है, ये आपके संबंधित है फेफड़े से। क्वेश्चन नंबर 59, 59 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि फेफड़े की क्षमता, ठीक है। यानी कि फेफड़े की क्षमता को आखिरकार किसके द्वारा मापा जाता है? इसको मापा जाता है स्पिरोमेट के द्वारा, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपके पास सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर साठ, साठ में पूछा गया आपके पास जो डिओडनियम, जेजुनम और इलियम किसके भाग है? सिक्सटी का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, ये मुख्यतः भाग है छोटी आंत के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 61, मानव शरीर में सबसे कठोर पदार्थ क्या है? मानव शरीर का सबसे कठोर पदार्थ है आपके पास इनेमल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 62, गुर्दे की कार्यात्मक इकाई क्या है? क्वेश्चन नंबर 62 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, नेफ्रॉन है, ठीक है। गुर्दे यानी कि आपके पास क्या रहता है? किडनी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63, पाचन, रक्त परिसंचरण और श्वसन के कार्य नियंत्रित किए जाते हैं किसके द्वारा? 63 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसको मुख्यतः नियंत्रित किया जाता है थैलेमस ग्रंथि के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपके बात किया है 64 की, आइरिस किसका मुख्यतः भाग माना जाता है? आइरिस मुख्यतः भाग माना जाता है आपके आंख का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 65, शरीर का कौन सा हिस्सा शरीर के संतुलन को बनाए रखने में सहायता करता है? इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी आपके पास जो न्यूरॉन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 66, साइकी का क्या अर्थ है? ठीक है, साइकोलॉजी दो शब्दों से मिलकर बना है, साइकी और लोगोस। तो साइकी का आपके पास जो मुख्यतः अर्थ है वह है आपका चेतना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 67, जबकि लोगोस का अर्थ है अध्ययन करना। जबकि 67 में पूछा गया था कि व्यायाम में आपको जो एक्सरसाइज होती है उसमें व्यवहार के अन्वेषण को क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 67 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, इसको कहा जाता है खेल मनोविज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 68, बुद्धि लब्धि का सूत्र क्या है? इस थोड़ा सा साइकोलॉजी के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो 68 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, मानसिक आयु बटे कालो कालानुक्रमिक आयु गुना 100, इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 69, कौन सा शेल्डन का शारीरिक वर्गीकरण नहीं करता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, यानी कि मेटाफॉर्फी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 70, थॉर्नडाइक का संयोजन सिद्धांत जो किस और रूप में भी जाना जाता है, ठीक है, मतलब कि जो, जो थॉर्नडाइक के आपके पास साइकोलॉजिस्ट, ठीक है, उनके जो सिद्धांत है मुख्यतः किस नाम से भी जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर 70 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, यानी कि परीक्षण और त्रुटि के नाम से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 71 पूछा गया था कि कौन सा थॉर्नडाइक का अधिगम नियम नहीं है? 71 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, अभिप्रेरणा का जो नियम है वो थॉर्नडाइक के अधिगम नियम से संबंधित नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 72, अगर किसी के कार्यों या कौशल में उसके पिछला अनुभव से किसी तरह से, ठीक है, देने में सहायता मिलती है तो उसे क्या कहते हैं? यानी कि कोई किसी काम को आप करते हैं और उसमें हेल्प करता है आपका पास जो पिछला अनुभव रहता है, ठीक है, उसे क्या कहते हैं? उसे मुख्यतः जाना जाता है आपके सकारात्मक आपके पास स्थानांतरण का। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, खेल का संज्ञानात्मक सिद्धांत क्या स्थापित करता है, यानी कि किसके द्वारा स्थापित किया गया था? आपके पास जो कॉग्निटिव थ्योरी है, ठीक है, उसको मुख्यतः फाउंडेड किया गया था आपके पास किसके द्वारा? उनका नाम है आपके पास जीन पियाजे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, बच्चों में किस प्रकार हड्डी का टूटना, ठीक है, लक्षण माना जाता है? क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, ग्रीनस्टिक का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, तो दोस्तों अगर आपको मिस प्रिंट थोड़ा लग रहा है, पीडीएफ शो ढंग से नहीं आपके पास नहीं हो रहा है, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो और मुझसे पीडीएफ ले सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, कौन सी एक प्रकार की मालिश नहीं है? सेवेंटी फाइव का right answer option number B, यानी कि मिश्रण, ठीक। Next question number seventy six, full form बता दी आपने डब्ल्यू ए डी ए की, तो डब्ल्यू ए डी ए की फुल फॉर्म में आपके पास ऑप्शन नंबर डी, यानी कि world anti doping agency. Next question number seventy seven, कौन सा कालचक्र का प्रकार नहीं है? सेवेंटी सेवन का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, मैटो, याद रखना इसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, फाटलेक विधि किसका सुधार करने में मुख्यतः इंप्रूव में हेल्प कर, हेल्प करता है आपके पास, ठीक है। सेवेंटी एट का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, सहनशीलता में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन, एक एकल स्वैच्छिक संकुचन में मांसपेशी का अधिगम शक्ति क्या कहलाता है? सेवेंटी नाइन का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, न्यूनतम शक्ति कहलाता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटी, कौन सा न्यूटन की गति का नियम नहीं है? एटी का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि यांत्रिक का नियम इसका नियम नहीं है। क्वेश्चन नंबर एटी वन, कार्बोहाइड्रेट का एक ग्राम शरीर को कितनी शक्ति प्रदान करता है? इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, यानी कि चार पॉइंट एक कैलोरी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटी टू, लिपिड है एक डैश, लिपिड आपके पास का एक प्रोटीन है। एटी टू का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, सॉरी आपके पास लिपिड क्या है, वसा है, ठीक है, यानी कि आपके पास फैट है ये, ठीक। Next question number eighty three, protective food is also known as, सुरक्षात्मक जो भोजन है उसको मुख्यतः किस नाम से जाना जाता है? उसको जाना जाता है मुख्यतः आपके पास विटामिन के नाम से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटी फोर, रतौंधी किसकी कमी से होता है? रतौंधी जो प्रसिद्ध बीमारी है मुख्यतः आपके मानी जाती है विटामिन ए से, ठीक है, ये आंख की बीमारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटी फाइव, अष्टांग योग के संस्थापक कौन है? अष्टांग योग के स्थापना करने वाले जो व्यक्ति हैं उनका नाम है आपके पास पतंजलि।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 86, शरीर का कौन सा भाग हेपेटाइटिस रोग से प्रभावित करता है? 86 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आपके पास जो लीवर है, ठीक है, हेपेटाइटिस जो रोग है वो प्रभावित करता है आपके पास लीवर को। क्वेश्चन नंबर 87, नीली क्या है आपके पास, ठीक है, नीली एक प्रकार का डैश है। 87 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि आसन एक तरह का है, ठीक है, व्यायाम का एक भाग है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 88, पृथ्वी का गुरुत्वीय बल का मान क्या है? पृथ्वी के गुरुत्वीय बल का कुल मान है 9.8, ठीक है, मीटर, मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 89, 89 थोड़ा सा मिसप्रिंट है, आपने चेक कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 90, 90 आपके पास मिसप्रिंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 91, भारत रत्न से सम्मानित सबसे कम उम्र के व्यक्ति का नाम बताओ। सॉरी, मैं आपके पास सिर्फ आंसर बताने वाला हूँ, ठीक है, आपके पास जो 89 का है, ठीक है, जिनने आपके पास जो पेपर दिया है उनके लिए आंसर बताने वाला हूँ। तो 89 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर आपके पास सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 90, 90 का सही उत्तर है option number D. Next question number 91, Bharat Ratna से सम्मानित सबसे कम, अ, कम उम्र के व्यक्ति का नाम बताओ। तो भारत रत्न से सम्मानित सबसे कम उम्र के व्यक्ति का नाम है आपके पास Sachin Tendulkar. Next question number 92, एशियाई खेल उन्नीस सौ सतासी में सुमन रावत ने किस खेल में गोल्ड मेडल जीता था? सुमन रावत जो आपके पास संबंधित है हिमाचल प्रदेश से, उनने गोल्ड मेडल जीता था। मुख्यतः आपके किस क्षेत्र, आपके पास कितने मीटर की दौड़ में, आपके पास वो दौड़ थी 3000 मीटर की, ठीक है। थोड़ा सा डॉट लग रहा है इसमें, ठीक है, आपने चेक कर लेना है। मुझे लग रहा है कि आपके पास 200 मीटर आपके पास इसका सही उत्तर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 93, कबड्डी पुरुष खेल के मैदान की लंबाई के, ठीक है, कबड्डी खेल जो पुरुषों के लिए होता है, ठीक है, सॉरी आपके पास दोनों की इसमें खेले जाते हैं, पता नहीं इसमें होता है क्या, जो आपके जो फील्ड होती है, क्षेत्र होता है, ठीक है, मैदान होता है, वो ल-, आपके पास महिलाओं के लिए अलग, ठीक है, और आपके पास जो पुरुष हैं उनके लिए अलग होता है, ठीक है। जबकि पुरुषों के लिए जो कबड्डी खेल का जो मैदान है उसकी लंबाई कितनी होती है, वह है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 13 मीटर, ठीक है। Next question number 94, football goal post का माप क्या है? 94 का सही उत्तर है option number A, 7.00 metre गुना 2.44 metre. Next question number 95, marathon दौड़ की कुल दूरी क्या होती है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इसकी कुल दूरी होती है बयालीस पॉइंट एक नौ पाँच किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 96, वॉलीबॉल में एंटीना की ऊंचाई क्या होती है? वॉलीबॉल में एंटीना की ऊंचाई होती है एक पॉइंट अस्सी, सॉरी एक पॉइंट आठ zero metre. Next question number 90, आपके पास 97, ठीक है, बास्केटबॉल के खेल के मैदान का माप बताओ। बास्केटबॉल के खेल के मैदान का जो आपके पास माप रहता है वह है 28 मीटर गुणा 15 मीटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 98, शीतकालीन ओलंपिक में शिव केशवन ने कौन से भाग में आपके पास भाग लिया था? 98 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, आपके पास जो लंग है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 99, 1975 में हॉकी विश्व कप जीतने वाले भारतीय हॉकी टीम के कप्तान का नाम बताओ। 99 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अजीत पाल सिंह ने 1975 में हॉकी विश्व कप में आपके पास जो जीता था और उसमें कैप्टनसी उन्हें की भूमिका निभाई थी, ठीक है। Next question number 100 last प्रश्न है, फीफा कप 2022 को जीतने वाले देश का नाम बताओ। फीफा कप जो 2022 में हुआ था उसको जीतने वाले जो आपके पास देश है वह है आपके पास अर्जेंटीना, ठीक है, अर्जेंटीना ने जीता था उसको, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आपके पास कुल मिलाकर 100 क्वेश्चंस। इसके अलावा कुछ क्वेरी रहती है आप कमेंट कर सकते हैं। साथ में आपके पास जो आपके पास थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा था पीडीएफ, ठीक है, तो आप मुझसे पीडीएफ ले सकते हैं, ठीक है। कुछ गलती होगी तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, ठीक, धन्यवाद।